सो, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और जैसे कि आप सभी को मैंने लास्ट वीडियो के अंदर PHP में ईमेल सेंड करना सिखाया था XAMPP सर्वर के थ्रू, लेकिन शायद आप लोगों का वो ईमेल सेंड नहीं हो रहा था XAMPP सर्वर के थ्रू, क्योंकि क्या हुआ है कि जो लेस सिक्योर ऐप वाला जो ऑप्शन मैंने आपको लास्ट वीडियो में सिखाया था वो गूगल ने बंद कर दिया है। तो उसकी जगह जो एक न्यू मेथड है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ और दोबारा से आपको सिखाने जा रहा हूँ कि आप XAMPP सर्वर से कैसे ईमेल सेंड करेंगे, ठीक है। बस लेस सिक्योर जो ऐप वाला जो प्रोसेस है ना, उसकी जगह पे एक दूसरा प्रोसेस यहाँ पे आपको फॉलो करना है, ठीक है। तो फिलहाल तो मैं यहाँ पे आपको क्या करने वाला हूँ, पूरा स्टार्टिंग से एंड तक पूरा इसके अंदर सेटअप वगैरह करके बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिएगा, जिससे कि आपका जो ईमेल है वो सक्सेसफुली सेंड हो सके XAMPP सर्वर के थ्रू और आप जो प्रोजेक्ट कर रहे हैं उस प्रोजेक्ट में आगे बढ़ पाएँ। तो चलिए फिर इस वीडियो को हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो ईमेल सेंड करने के लिए जो सेटअप मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था वो सब तो वैसे ही था, ठीक है। फिर भी मैं आपको इसमें बता देता हूँ कैसे क्या-क्या आपको करना है। जैसे कि यहाँ पे जैसे आपको पता होगा कि सबसे पहले क्या करना होता था, हमें XAMPP सी ड्राइव के अंदर XAMPP में जाना होता था और PHP फोल्डर के अंदर हमें P H P dot I N I file मिलती थी और उसमें ये सब एडिटिंग करनी होती है, ठीक है। तो चलिए पहले मैं इसको कर लेता हूँ। कैसे करेंगे जरा वो देखिए। आप P H P dot I N I file को यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं, आप अपने कंट्रोल पैनल से, XAMPP का जो कंट्रोल पैनल है यहाँ से भी। कैसे करेंगे, तो ये अपाची का ये कॉन्फ़िगरेशन देख रहे हैं ना, सिंपल इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा P H P dot I N I. Simple इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा पूरा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिंपल क्या करता हूँ, फाइंड कर लेता हूँ कौन सा मेल फंक्शन, जैसे आपको पता होगा। तो मैं कंट्रोल एफ बटन मैंने दबाया और यहाँ पे डाउन सेलेक्ट करके रखिएगा और यहाँ मैं सर्च कर लेता हूँ मेल फंक्शन, ठीक है। फाइंड पे क्लिक करता हूँ तो देखो ये मेरे को नीचे मिल गया मेल फंक्शन, ओके। इसको मैं यहाँ पे देखिए एस एम टी पी आपका दिख रहा है, यहाँ पे क्या है localhost, लेकिन हमें क्या सेट करना है इसकी जगह पे, हमें सेट करना है इसकी जगह पे S M T P dot Gmail dot com. देख रहे हैं S M T P dot Gmail dot com. तो इसकी जगह पे हम यहाँ पे localhost की जगह पे सेट कर देते हैं S M T P dot Gmail dot com. उसके बाद क्या सेट करना है यहाँ पे S M T P port 25 का, तो ये 25 सेट हो रखा है बाय डिफ़ॉल्ट, ओके। और साथ ही साथ ध्यान देते जाइएगा, जिस लाइन में आप एडिटिंग कर रहे हैं उस लाइन के आगे ये सेमी कॉलन नहीं लगा होना चाहिए, ठीक है। देन उसके बाद क्या है, सेंड मेल फ्रॉम, देखो इसमें होगा सेंड मेल फ्रॉम, ये रहा, ठीक है। तो ये इसके आगे देखो ये लगा है ना सेमी कॉलन, तो इसको मैं रिमूव कर दूंगा यहाँ से। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना जो जीमेल आईडी है उसे लिखेंगे, मतलब जिस जीमेल से आप ईमेल सेंड करना चाहते हो वो ईमेल आईडी मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया इस तरीके से ईमेल आईडी।
जिससे मैं ईमेल सेंड करना चाहता हूँ। ओके, इस तरह से आपको यहाँ पे लिख लेना है। उसके बाद सेंड ईमेल पाथ ये आपको देना होगा, ठीक है। तो ये आप चाहें तो यहाँ से डायरेक्ट कॉपी भी कर सकते हैं, ठीक है, या तो आप एक काम कीजिए कि सेंड ईमेल पाथ में आप यहाँ से ऐसे डाल दीजिए। मैंने आपको बताया था कि आप यहाँ पे लोकल डिस्क सी में जाएंगे तो XAMPP फोल्डर मिलेगा, इसके अंदर आपको ना एक सेंड मेल का फोल्डर मिलेगा, देख रहे हैं ये रहा। इसके अंदर जो ये सेंड मेल वाली फाइल है, E X E file, application file, इसका लोकेशन हमें देना है। तो इसके लोकेशन देने के लिए सिंपल यहाँ पे ऊपर क्लिक करेंगे, ये लोकेशन आ जाएगा, इस पर राइट क्लिक करके कॉपी कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपको ऐसे पेस्ट कर देना है, ठीक है। और उसके बाद जो आपके एप्लीकेशन का नाम है ना, इसको आपको दे देना है, send mail dot E X E file है ये, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पहले स्लैश देता हूँ, ये बैकवर्ड स्लैश, और लिख देता हूँ यहाँ पे send mail dot E X E, ठीक है, send mail dot E X E, जैसे कि यहाँ पे लिखा है ना सेंड मेल, और ये ई एक्स ई इसका एक्सटेंशन नेम होता है, ठीक है। आई थिंक उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। और यही वाला तो पूरा मैंने एक तरीके से वहाँ पे सेंड मेल पाथ में डाल दिया है इसके अंदर, ठीक है। इतना ही करना है और ध्यान रखिएगा ये जो आगे सेमीकॉलन लगा है इसको आप रिमूव कर दीजिएगा इस तरह से, ठीक है। और बस अब क्या करना है, आपको फाइल में जाके सेव वाला बटन देख रहे हैं, इस पर क्लिक कर देना है, सेव कर देना है, ठीक है। और कुछ भी इसमें नहीं करना है P H P dot I N I के अंदर, बाकी सब सेम रहेगा। क्लोज कर दीजिए। उसके बाद हमें क्या करना है, send mail dot I N I file को एडिट करना है। इसको एडिट करने के लिए सिंपल मैं चला जाऊंगा XAMPP के अंदर सेंड मेल जो फोल्डर है इसमें, और इसके अंदर मेरे को मिल जाएगा ये नीचे देखो कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग सेंड मेल वाला, इसको आप ओपन कर लीजिएगा। तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, ठीक है, नोटपैड में ही ओपन कर लेता हूँ फ़िलहाल, ठीक है। ये तो ओपन हो गया नोटपैड में ही, ओके। इसके अंदर अब हमें आ, कुछ कॉन्फ़िगरेशन करना है। क्या क्या कॉन्फ़िगरेशन है ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले तो आप फाइंड कर लीजिएगा, ठीक है, सेंड मेल को इस तरीके से। तो मैं यहाँ पे पहले फाइंड कर लेता हूँ, कंट्रोल एफ मैंने प्रेस किया और यहाँ पे सेंड मेल इस तरीके से लिख करके फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। ओके, सेंड मेल पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे एस एम टी पी, ये तो सब यहीं पे ही है, देखो S M T P server, ये सब आपको डालना होगा। जैसे कि देखिए लिखा है ना यहाँ पे S M T P server, S M T P dot Gmail dot com, ये डालना है। सिंपल मैं यहीं से सिंपल सीधा कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। ये नोट्स हैं आपको दिए गए हैं, वेबसाइट पे मिल जाएंगे आपको, ठीक है। तो मैं इसमें यहाँ पे mail dot domain dot com लिखा है ना, इसकी जगह पे डाल देता हूँ S M T P dot Gmail dot com. यहाँ पे नेक्स्ट है S M T P port twenty five दे रखा है, आप यहाँ पे फाइव एटी सेवन डाल दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे फाइव एटी सेवन मैंने कर लिया, ठीक है। और याद रखिएगा जिसके आगे आप एडिटिंग कर रहे हो ना, उसके आगे सेमीकॉलन नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद एरर लॉग फाइल देखो कहाँ पे है, इसमें होगा एरर लॉग फाइल, थोड़ा सा नीचे आ, मैं करता हूँ।
तो देखो ये रहा एरर लॉग फाइल, ठीक है। इसके आगे भी सेमी कॉलन नहीं लगा होना चाहिए, तो इसको छेड़ना नहीं है आपने, बस चेक कर लेना है इसके आगे सेमी कॉलन लगा है कि नहीं, ठीक है। और बट इसमें लगा नहीं होना चाहिए, ठीक है, हटा होना चाहिए सेमी कॉलन। देन उसके बाद देखो डीबग लॉग फाइल है, इसको भी यहाँ से हटा दो, मतलब ये सेमी कॉलन इसके आगे लगा है, इसको भी हटा दो। देन उसके बाद देखो ऑथ यूज़र नेम और ऑथ पासवर्ड है, तो यूज़र नेम में आपका ईमेल आईडी आएगा, जो जीमेल आईडी है, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है, जीमेल आईडी इस तरह से gmail.com, ओके, ये मैंने डाल दिया। अब यहाँ पे पासवर्ड कौन सा डालना है ज़रा ध्यान से समझिएगा। देखिए यहाँ पे अब आपको आपके जीमेल का पासवर्ड नहीं डालना है, यहाँ पे थोड़ा सा अलग चेंजेस है, ठीक है। अब वो कैसे करोगे, यहाँ पे कौन सा पासवर्ड आपको डालना है ज़रा वो समझिएगा। देखिए जिस ईमेल से आप ईमेल सेंड करना चाहते हो पहले तो आप उसे ओपन कर लीजिएगा, ठीक है, और उसके मैनेज योर गूगल अकाउंट में आपको जाना है, ठीक है। यहाँ पे सिक्योरिटी देख रहे हैं, इस पर क्लिक कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे जो टू स्टेप वेरिफिकेशन आप देख रहे हैं इस पर क्लिक करना है, ठीक है, और ये ऑन होना चाहिए आपका टू स्टेप वेरिफिकेशन, ठीक है। और उसके बाद जब इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे पासवर्ड मांगेगा, तो पासवर्ड डाल करके इसे ओपन कर लेंगे, इस तरीके से ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे जाएंगे ना तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऐप पासवर्ड का, ओके, इसे क्लिक कर लेना, ठीक है। और यहाँ पे फिर आपसे पूछेगा ऐप नेम, आप कौन सा ऐप क्रिएट कर रहे हैं, किसके लिए पासवर्ड चाहिए। तो मैं जैसे एस टी पी ड्राइव क्रिएट कर रहा हूँ तो यहाँ पे एस टी पी ड्राइव इस तरीके से आप लिख देंगे, ऐप नेम या टेस्ट भी लिख देंगे, कोई भी नाम लिख दीजिएगा ऐप का, और क्रिएट पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे पासवर्ड जनरेट होकर दिख जाएगा। इसको आपने कॉपी कर लेना है और इसी पासवर्ड को आपने यहाँ पे यूज़ करना है। तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, देखिए कुछ इस तरह से, ठीक है, ऐसे पेस्ट कर देना है। और उसके बाद आपने क्या करना है, एक और यहाँ पे आपको मिलेगा फोर्स सेंटर, इसके अंदर भी आपको आपका जीमेल आईडी इस तरीके से लिख लेना है, जैसे कि यहाँ पे बताया गया है ना आपको, ये देखो फोर्स सेंटर में योर जीमेल आईडी, ठीक है। बाकी यही वाला पासवर्ड आपको यूज़ करना है और यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना, तो ये यहाँ पे आपका एक क्रिएट हो जाएगा ऐप, ओके। बस इतना ही आपको करना है, बाकी सब कुछ सेटअप एकदम कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे आपने अपना यूज़र नेम पासवर्ड सब डाल ही दिया है, बस अब आपको इसे सेव कर लेना है इस तरीके से, फाइल में जाकर को इसे कट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन है वो सक्सेसफुल आपका पूरा सबमिट हो चुका है, कंफर्म और कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब सिंपल आपको क्या करना है, एक बार अपने सर्वर को यहाँ पे रीस्टार्ट कर लेना, ठीक है। फिलहाल तो मैंने स्टार्ट ही नहीं किया था, आप लोग रीस्टार्ट कर लेना अगर ऑलरेडी स्टार्ट करके रखा है आपने तो। तो अब मैं यहाँ पे अपाची और माई एस क्यू एल को इस तरीके से स्टार्ट कर लेता हूँ, ठीक है।
और उसके बाद यहाँ पे देखो मैंने अपने XAMPP सर्वर के अंदर ही ईमेल फोल्डर के अंदर index dot P H P यहाँ पे बना के रखा हुआ है। इसमें मैंने ये कोड करके रखा हुआ है मेल फंक्शन का, जो लास्ट क्लास में आपको करवाया था। तो मैं यहाँ पे ईमेल जो भेज रहा हूँ वो sunshine at the Gmail dot com को सेंड कर रहा हूँ इस ईमेल पे। और ये सब्जेक्ट है हमारा और ये हमारा बॉडी है, ठीक है। This is a testing email जो भी मैं भेजना चाहता हूँ मैसेज, और किस ईमेल के थ्रू मैं मैसेज भेज रहा हूँ वो मैंने यहाँ पे इस तरीके से डाल दिया है, ठीक है। उसके बाद इसको हमने एक वेरिएबल में रखा, ठीक है। अगर ईमेल जाएगा तो इसमें ट्रू आएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ चेक कर लिया कि अगर इसमें ट्रू आता है चेक में तो आपका मैसेज आ जाए ईमेल सेंड सक्सेसफुली, नहीं आता है तो मैसेज आ जाए ईमेल नॉट सेंट सक्सेसफुली का, ठीक है। तो इसको मैंने सेव कर लिया और चलिए इसको रन करवा के चेक करते हैं। तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ localhost, ठीक है, और उसके बाद ईमेल फोल्डर है मेरा और ईमेल फोल्डर में index dot P H P करके फ़ाइल है, ओके। मैं एंटर करता हूँ, देखते हैं ईमेल जाता है कि नहीं। ओके, ये एरर आ गया। एरर इस चीज़ का है, यहाँ पे मैंने सेमी कॉलन नहीं लगाया तो मैं लगा लेता हूँ, सेव कर लेता हूँ और एक बार फिर से रीलोड करता हूँ। ओके, तो देखिए यहाँ पे रीलोड हो रहा है। आई थिंक यहाँ पे अब जो आपका ईमेल है वो सक्सेसफुली सेंड हो जाएगा। तो देखिए मैसेज आ गया ईमेल सेंट सक्सेसफुली। अब चेक कैसे करेंगे, तो जिस ईमेल पे मैंने ईमेल भेजा है वो ये देखो, ये मैंने ओपन किया, ठीक है, सनशाइन वाला ही है, ठीक है। और देखो यहाँ पे ईमेल आ चुका है, testing email, this is a testing email from XAMPP server. ये देखो जो मैंने लिखा था वो आ गया, ठीक है। इस तरीके से अब आपको क्या करना है, ईमेल सेंड करना है, ठीक है। और जो लास्ट वीडियो में लेस सिक्योर ऐप था, बस उसको चेंज करके यहाँ पे हम जो ऐप पासवर्ड है उसको यूज़ करके यहाँ पे ईमेल सेंड कर रहे हैं, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो सही से समझ में आ गया होगा और जो भी प्रॉब्लम था उसका सॉल्यूशन भी आपको मिल गया होगा, ठीक है। अब आप लोग को क्या करना है, सिंपल इसको अप्लाई करना है और अपने प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है और आगे उसमें बढ़ते जाना है, ठीक है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। So thanks for watching our video, have a nice day.